Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं बनाने वाली हूँ white Kalakand. जनरली जो कालाकंद होता है वो डार्क ब्राउन और लाइट ब्राउन कलर का होता है, लेकिन मैं आज White Kalakand बनाऊंगी। चलिए उसके लिए क्या-क्या सामग्री चाहिए वो देख लेते हैं। मैं यहाँ पे वन कप कंडेंस मिल्क ली हूँ। उस कंडेंस मिल्क में मैं टू कप Ricotta cheese दूंगी। यहाँ पे आप होममेड चीज़ भी दे सकते हो, लेकिन मैं यहाँ पे Ricotta cheese यूज़ की हूँ। Ricotta cheese और कंडेंस मिल्क को हम अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। यहाँ पे मैं अच्छी तरह वो दोनों इंग्रेडिएंट्स को मिक्स कर ली हूँ और ये सारे इंग्रेडिएंट्स को हम एक कढ़ाई में डाल देंगे। लो फ्लेम में इसको कुक करते जाएंगे। कुक करने के टाइम हम बीच-बीच में इसको चलाते रहेंगे, नहीं तो ये नीचे लग जाता है। देखिए ये मेरा लगभग ड्राई हो चुका है और सारा चीज़ को हम अच्छी तरह ड्राई होने तक कुक करेंगे। कुक करने के टाइम हम फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। और यहाँ पे मैं केक टिन ले ली हूँ और उसको अच्छी तरह ग्रीस कर ली हूँ और सारा मिक्सचर को हम केक टिन में दे देंगे। ये जो Kalakand का मिक्सचर है बहुत गर्म है, इसीलिए हम स्पैटुला से इसको चारों तरफ अच्छी तरह स्प्रेड कर लेंगे और इसके ऊपर दे देंगे ड्राई फ्रूट्स। और यहाँ पे मैं पिस्ताचो एंड आलमंड यूज़ की हूँ। ड्राई फ्रूट्स देने के बाद उसको अच्छी तरह प्रेस कर लेंगे, नहीं तो ड्राई फ्रूट्स निकल जाता है। और इस Kalakand को हम to to three hours fridge में रख देंगे। फ्रीज में रखने के बाद ये अच्छी तरह सेट हो जाता है। टू थ्री आवर्स के बाद हम इस Kalakand को फ्रीज से निकाल लेंगे और अपने पसंद के हिसाब से उसको हम कट कर लेंगे। ये Kalakand बनाना बहुत इजी है, ये जस्ट टू इंग्रेडिएंट्स में बन जाता है और खाने में ये बहुत स्वादिष्ट होता है। आप इसको बनाइए और अपना एक्सपीरियंस मेरे साथ शेयर कीजिए। Thank you.